सब्सक्राइब कीजिए Exams Hub के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि यहाँ होती है केवल ज्ञान की बातें, आपकी एग्जाम की बातें सटीकता के साथ। इंजीनियरिंग एस्पिरेंट्स के लिए एक गुड न्यूज है, जिसे स्वयं शिक्षा मंत्री ने ट्विटर पर शेयर किया है। मैंने कल ही इंस्टाग्राम और फेसबुक पर इस न्यूज को शेयर किया था, परंतु आप में से कई छात्रों ने इसे लेकर हमसे और क्लैरिटी चाहिए थी, इसीलिए इस वीडियो के माध्यम से एक बार फिर से इस न्यूज पर मैं चर्चा करने वाला हूं। अपनी एग्जाम को लेकर अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप फेसबुक, ट्विटर या इंस्टाग्राम पर कभी भी हमसे सवाल पूछ सकते हैं, डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और आपके स्क्रीन दोनों ही जगह मौजूद है। अगर आपने वर्ष 2020 में JEE Main की परीक्षा दे दी है या देने वाले हैं तो यह खबर आपको राहत देने वाली है। आप सभी इस बात से अवगत होंगे कि पहले NITs और CFTIs यानी सेंट्रली फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस में Admission के लिए JEE Main क्वालिफाई करने के अलावा आपको बोर्ड एग्जाम में कम से कम 75% यानी 75% अंक या Top 20 percentile में आना होता था। लेकिन कोरोना पैंडेमिक को देखते हुए इस Eligibility criteria में कुछ बदलाव किए गए हैं। IITs के बाद अब सेंट्रल सीट एलोकेशन बोर्ड यानी CSAB ने इस Eligibility criteria में छात्रों को राहत देने का फैसला किया है। कोरोना पैंडेमिक के कारण इस वर्ष JEE Main क्वालिफाइड छात्रों को केवल क्लास 12 में पासिंग मार्क्स सिक्योर करना होगा और वे NITs या CFTIs में Admission लेने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। इस न्यूज को HRD Minister doctor Ramesh Pokhriyal Nishank ने स्वयं ट्विटर पर शेयर किया है।